नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है fireboltt shark smartwatch जो हाल ही में लॉन्च हुई है फ्लिपकार्ट पे और आपको मिलती है वन सिक्स डबल नाइन में। हालांकि इसकी प्राइस कम ज़्यादा हो सकती है, लेकिन अगर आपको smart watch one triple nine या उसके अंदर मिलती है तो काफ़ी अच्छी डील है। ये है calling smart watch rugged design के साथ, तो काफ़ी ड्यूरेबल मटेरियल का यूज किया गया है, जैसे कि जो ग्लास है स्क्रैच प्रूफ है और जो बॉडी है इसकी वो शॉक प्रूफ है। तो बिल्ड क्वालिटी इसकी काफी सॉलिड और स्टडी है। इसमें है 1.83 इंच का आईपीएस डिस्प्ले, 120 प्लस वर्कआउट मोड है, वॉइस असिस्टेंट है, इसके अलावा camera and music control, heart rate and SpO2 sensor, game, calculator और ये है IP sixty seven water and dust resistant, मतलब कि आप इसे पानी में एक मीटर गहराई तक आधे घंटे के लिए यूज कर पाओगे। तो स्मार्ट वॉच की जो बिल्ड क्वालिटी है काफी बेहतर है, सॉलिड है, स्टडी है, दिखने में काफी बढ़िया है। सिलिकॉन के स्ट्रैप्स है 22 mm के, जो काफी अच्छी क्वालिटी के है। ऊपर में है एक मेटालिक बकल और दो स्ट्रैप्स होल्डर, साइड में है दो पुश बटन्स। बैक की बात करेंगे तो बैक में है two pin charging slot, SpO2 and heart rate sensor, यहाँ पे स्पीकर और माइक। आप इन स्ट्रैप्स को रिमूव भी कर सकते हो। रिमूव करने के लिए आपको इस पिन को नीचे की ओर खींचना है और फिर ऐसे बाहर करना है। इंसर्ट करने के लिए आपको नीचे के होल में पिन को अलाइन करना है, फिर ऊपर वाली पिन को नीचे खींचना है और होल में अलाइन करना है, इस तरीके से। बात करते हैं Battery और Charging की, तो आपको इस तरीके से अटैच करके इसे चार्ज करना है। इसमें है टू थर्टी एम एच की Battery. इसे फुल चार्ज करने के लिए आपको लगेंगे टू आवर, आपको मिलेगा सेवन डेज का Battery बैकअप। लेकिन अगर आप कॉलिंग का यूज करोगे तो आपको मिलेगा टू डेज का Battery बैकअप। Charging करने के लिए आप पांच वोल्ट या दस वोल्ट का चार्जिंग अडाप्टर यूज कर सकते हो। जितना स्लो चार्जर आप यूज करोगे उतना बेहतर होता है स्मार्ट वॉच की Battery लाइफ के लिए लॉन्ग रन में। या आप अपने पीसी या लैपटॉप में जो यूएसबी पोर्ट होता है उससे भी चार्जिंग कर सकते हो, या आप अपने पावर बैंक से भी अपनी वॉच को चार्ज कर सकते हो। इस स्मार्ट वॉच को फर्स्ट टाइम यूज करने से पहले आपको इसे फुल चार्ज करना है ताकि आपको फर्स्ट टाइम से ही अच्छा Battery बैकअप मिले। तो मैंने इसे फुल चार्ज कर लिया है, मैं करूंगा इसे स्विच ऑन। तो आपको ऊपर वाले बटन पे लॉन्ग प्रेस करना है। तो स्मार्ट वॉच स्विच ऑन हो चुकी है। अब हम करेंगे इसकी पेयरिंग अपने स्मार्टफोन के साथ। इस स्मार्ट वॉच को अपने फोन के साथ पेयर करने के लिए आपको अपने फोन में प्ले स्टोर में जाकर इस ऐप को डाउनलोड करना है। इसका नाम है दाफिट। दाफिट इस ऐप को डाउनलोड कीजिए। आपको इसे करना है ओपन। अपना जेंडर सेट कीजिए, मेल या फीमेल। इसके बाद आपकी बर्थडे आपको सेट करनी है, डेट, मंथ और ईयर। आपकी हाइट सेंटीमीटर में सेट कीजिए, आपका वेट केजी में। टिक पे टैप कीजिए, अलाउ कीजिए। ऊपर में लिखा होगा टू ऐड, आपको उस पर टैप करना है। वाइल यूजिंग द ऐप पे टैप कीजिए, अलाउ कीजिए, फिर से अलाउ कीजिए ताकि आपके फोन में ब्लूटूथ ऑन हो जाए। आपको वेट करना है, यहाँ पे शो करेगा फायर बोल्ट 119, आपको इस पे टैप करना है।
डिवाइस के टैब में जाना है, ऊपर में यहाँ पे शो करेगा बैटरी लेवल, मतलब कि समझ जाना कि आपकी जो वॉच है पेयर हो चुकी है आपके फोन के साथ। इसके बाद आपको मिलेगा एक पॉपअप कॉलिंग को पेयर करने के लिए, आपको पेयर पे टैप करना है। इसका मतलब है कि अब आप अपनी वॉच में भी कॉल को रिसीव कर पाओगे। सबसे पहले है वॉच फेसेस। तो अगर आपको वॉच फेस को चेंज करना हुआ तो आपको वन टैप में इस तरीके से चेंज करना है वॉच फेस को। तो चेंज करना काफी आसान है। अगर आपको डाउनलोड करना हुआ तो लास्ट में है प्लस का साइन, आपको इस पे टैप करना है। यहाँ पे आपको मिलते हैं 220 प्लस वॉच फेसेस। अगर आपको किसी भी वॉच फेस को डाउनलोड करना हो तो आपको उस पर टैप करना है। मुझे डाउनलोड करना है एक ऐसे वॉच फेस को जिसमें बैटरी लेवल परसेंट में शो करे। तो अगर आप नीचे जाओगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा एक वॉच फेस जिसमें बैटरी लेवल शो किया जाएगा परसेंट में। आपको इस पर टैप करके करना है डाउनलोड। तो आप इस तरीके से किसी भी वॉच फेस को डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो। जो वॉच फेस है डाउनलोड हो चुका है, आप देख सकते हो। और वॉच फेस में यहाँ पे ऊपर में बैटरी लेवल भी शो किया जाएगा परसेंट में। अगर आपको अपनी खुद की फोटो सेट करनी हुई तो आप वो भी कर सकते हो। यहाँ पे है वॉच फेस नंबर तीन पे लिखा हुआ एडिट, आपको एडिट पे टैप करना है। फिर स्वाइप करके अगर आप जाओगे एंड में तो यहाँ पे होगा प्लस का साइन, उस पर टैप कीजिए। गैलरी को ओपन कीजिए। जिस किसी फोटो को आपको सेट करना है आपको उस फोटो पे टैप करना है। मुझे सेट करनी है ये फोटो, तो मैं इस पे टैप करूंगा। आप इसे जूम इन जूम आउट कर सकते हो। फिर आपको करना है टिक पे टैप। टाइम जो है ऊपर में शो करेगा। अगर आप चाहते हो टाइम नीचे शो करे तो यहाँ पे है टाइम पोजीशन, हम करेंगे बिलो मतलब कि नीचे। इसके अलावा अबो टाइम बिलो टाइम मतलब कि टाइम के ऊपर और टाइम के नीचे आपको क्या शो करना है। मैं चाहता हूँ टाइम के ऊपर शो करे डेट और टाइम के नीचे शो करे स्टेप्स। तो आप इस तरीके से कोई भी दो चीजों को शो कर सकते हो टाइम के ऊपर और नीचे। और जो टाइम का कलर है आप यहाँ से चेंज कर सकते हो उसे भी इस तरीके से। फिर आपको करना है सेव पे टैप। तो आप इस तरीके से अपने किसी भी फोटो को सेट कर सकते हो वॉच फेस पे। तो फोटो है सेट हो चुकी है वॉच फेस पे, आप देख सकते हो इस तरीके से। आप अपनी वॉच में एक साथ एट वॉच फेस को प्लेस कर सकते हो। हालांकि वॉच फेस नंबर तीन और जो एट है उन्हीं को आप चेंज कर पाओगे, बाकी वॉच फेस फिक्स होते हैं, आप उन्हें चेंज नहीं कर सकते। आप अपनी वॉच से भी वॉच फेस को चेंज कर सकते हो। आपको वॉच फेस पे लॉन्ग टैप करना है और फिर ऐसे स्वाइप करना है वॉच फेस के बीच में स्विच करने के लिए। जिस वॉच फेस को आपको सेट करना है आपको उस पर टैप करना है इस तरीके से। आगे है नोटिफिकेशन, इस पर टैप कीजिए, फोन को ऑन कीजिए, परमिशन को अलाउ कीजिए ताकि आप अपने कॉल्स अपनी वॉच में रिसीव कर सको। मैसेज को भी ऑन कीजिए, एसएमएस के लिए अलाउ कीजिए। और इनमें से आपको कौन कौन से ऐप्स की नोटिफिकेशन रिसीव करनी है अपनी वॉच में, आपको उन ऐप्स को ऑन करना है इस तरीके से। इनेबल पे टैप कीजिए, दा फिट को ऑन कीजिए, अलाउ कीजिए, बैक जाइए। इसके अलावा व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, अगर आप चाहते हो आपके फोन में जितने भी ऐप्स अवेलेबल है उन सभी ऐप्स की नोटिफिकेशन आपके वॉच में शो करे तो आपको अदर्स को ऑन करना है। हालांकि मैं अदर्स को ऑफ ही रखूंगा क्योंकि अदर्स को अगर मैंने ऑन किया तो बैटरी बैकअप काफी कम मिलेगा मेरी वॉच में। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी कॉल आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में।
तो इस तरीके से आपको मिलेगा कॉल का प्रीव्यू आपकी वॉच में। आपकी वॉच में कॉन्टैक्ट का नाम या नंबर शो करेगा, आपकी वॉच करेगी वाइब्रेट और आपकी वॉच में बजेगी रिंगटोन। अगर आपने रिंगटोन पे सेट किया होगा तो आपको मिलेंगे यहाँ पे तीन ऑप्शंस। अगर आप इस रिंगटोन वाइब्रेशन को म्यूट करना चाहते हो तो आपको पहले आइकन पे टैप करना है, आपकी वॉच में रिंगटोन वाइब्रेशन म्यूट हो जाएगा। और यहाँ पे आपको मिलेंगे दो ऑप्शंस, इस कॉल को कट करने का और इसे एक्सेप्ट करने का। अगर आपने एक्सेप्ट कर लिया तो आपको मिलेंगे चार ऑप्शंस। तो ये है कॉल के वॉल्यूम को एडजस्ट करने का ऑप्शन, तो आप यहाँ से कॉल के वॉल्यूम को एडजस्ट कर सकते हो अपनी वॉच में इस तरीके से। फिर है इस कॉल को स्विच करने का ऑप्शन, जो कॉल है अब चल रहा है वॉच में, अगर आप चाहते हो कॉल चले फोन में तो आपको इस पर टैप करना है, जो कॉल है ट्रांसफर हो जाएगा फोन में। अगर आपको वापस आना है वॉच में तो इस पर टैप कीजिए। इस तरीके से आप कॉल को स्विच कर पाओगे watch to phone, phone to watch. यह है माइक को म्यूट करने का ऑप्शन, तो अगर आप चाहते हो सामने वालों को आपकी आवाज ना जाए तो आपको इस पर टैप करना है म्यूट करने के लिए। और ये है कॉल को कट करने का ऑप्शन। अगर आपको अपनी वॉच में कॉल को रिसीव नहीं करना है तो आप कॉल के फीचर को अपनी वॉच में ऑफ भी कर सकते हो। आपको जाना है कंट्रोल सेंटर में और यहाँ पे होगा कॉल का बटन, इस पे टैप करके इसे ऑफ कीजिए। ऐसे में अगर आपको कोई कॉल आएगा तो आपकी वॉच में शो तो करेगा, लेकिन आप अब उसे अपनी वॉच में रिसीव नहीं कर पाओगे। इस तरीके से मिलेगा आपको कॉल का प्रीव्यू, कॉन्टैक्ट का नाम नंबर शो करेगा, आपकी वॉच करेगी वाइब्रेट, रिंगटोन नहीं बजेगी आपकी वॉच में। आपको मिलेंगे दो ऑप्शंस, इस प्रीव्यू को यहाँ से रिमूव करने का और इस कॉल को यहाँ से कट करने का। अगर आपको अपनी वॉच में कॉल को रिसीव करना है तो आपको इसे ऑन रखना है। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी एसएमएस आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। एसएमएस आ चुका है, आपकी वॉच में भी आ चुका है, लेकिन वॉच में डिस्प्ले ऑन हुआ नहीं है, वॉच की है केवल वाइब्रेट। डिस्प्ले को आपको ऑन करना पड़ेगा। और ये है वो एसएमएस, कॉन्टैक्ट का नाम या नंबर शो करेगा और ये है मैसेज का कंटेंट। हिंदी फॉन्ट सपोर्ट करते हैं लेकिन इमोजी सपोर्ट नहीं करते। आप यहाँ पे इस तरीके से रीड कर पाओगे छह से सात लाइन। अगर आप चाहो तो इसे क्लियर कर सकते हो यहाँ से क्लियर के बटन पे टैप करके। अगर आपने इसे देखना मिस कर दिया तो आपको होम पेज पे करना है स्वाइप अप और आपको इस तरीके से किसी भी मैसेज को ओपन करके उसे रीड करना है। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी व्हाट्सएप मैसेज आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। व्हाट्सएप मैसेज आ चुका है, वॉच में भी आ चुका है, लेकिन वॉच का डिस्प्ले ऑन होता नहीं है, वॉच करती है केवल वाइब्रेट। डिस्प्ले को ऑन कीजिए, इस तरीके से आप रीड कर पाओगे आपके व्हाट्सएप मैसेज को। और ये रहा उसका कंटेंट। मिस कर दिया तो आपको होम पेज पे करना है स्वाइप अप और आप यहाँ पे रीड कर पाओगे अपने पिछले पांच मैसेज को। अगर आपको सभी को एक साथ क्लियर करना हुआ तो यहाँ पे है क्लियर ऑल का बटन एक साथ क्लियर करने के लिए। ये है शटर मतलब कि Camera Controller, तो आपको इस पे टैप करना है। वाइल यूजिंग दी ऐप पे टैप कीजिए, आपके फोन में ओपन होगा कैमरा और आपकी वॉच में ओपन होगा शटर बटन। तो आपको अपने वॉच में जो शटर है उस पर टैप करना है। तीन सेकंड के टाइमर के बाद आपके फोन में कैप्चर होगी फोटो। तो आप टैप करके या शेक करके अपने फोन में फोटो कैप्चर कर सकते हो। इस तरीके से जो भी फोटो कैप्चर आप करोगे आप यहाँ से उसे देख पाओगे। फ्लैश को आप यहाँ से ऑन ऑफ कर पाओगे और यहाँ से कैमरा को कर पाओगे रोटेट।
यह है E-Card, मतलब कि आप अपने पेमेंट्स के क्यूआर कोड को या अपने किसी भी सोशल मीडिया प्रोफाइल के क्यूआर कोड को सेव कर सकते हो अपनी वॉच में। मैक्सिमम तीन क्यूआर कोड आप ऐड कर पाओगे, तो आपको इस पर टैप करना है। सबसे पहले आपके जो भी क्यूआर कोड है आपको उसे सेव करना है आपके फोन में स्क्रीनशॉट कैप्चर करके। फिर आपको अपलोड पे टैप करना है, क्यूआर कोड पे टैप कीजिए, क्यूआर कोड के फोल्डर को ओपन कीजिए जिसे सेव करना है, ऐड करना है, उस पर टैप कीजिए। अगर ये है आपके Contacts का क्यूआर कोड तो आप यहाँ पे कोई भी नाम दे सकते हो, जैसे कि ये है माय कॉन्टैक्ट। तो इस तरीके से आप नाम दीजिए, ओके कीजिए, सेव। फिर से ऐड करने के लिए प्लस के साइन पे टैप कीजिए, क्यूआर कोड ऐड कीजिए। अगर मान लेते ये है फोन पे के लिए तो आप यहाँ पे टाइप कीजिए फोन पे। अगर आपको इनमें से किसी को भी रिमूव करना हुआ तो आपको करना है स्वाइप लेफ्ट, माइनस के साइन पे टैप करके आप उससे रिमूव कर सकते हो। और सेव करने के लिए बैक पे टैप कीजिए। ये है फेवरेट Contacts, तो आप अपने चुनिंदा आठ Contacts को सेव कर सकते हो अपनी वॉच में। तो आपको इस पे टैप करना है, ऐड पे टैप कीजिए। जिस किसी Contacts को आपको सेव करना है उस कॉन्टैक्ट के सामने जो नंबर है आपको उस पर टैप करना है। इस तरीके से टिक हो जाएगी। तो मैं इसे कोई भी आठ Contacts को सिलेक्ट कर लूंगा। तो मैंने आठ Contacts को ऐड कर लिया है। फिर आपको करना है डन पे टैप। जिस ऑर्डर में Contacts यहाँ पे शो कर रहे हैं सेम उसी ऑर्डर में आपकी वॉच में भी शो करेंगे। हालांकि आप इन्हें ऊपर नीचे कर सकते हो। आपको थ्री बार पे लॉन्ग टैप करके इन्हें ट्रैक करना है ऊपर नीचे करने के लिए इस तरीके से। अगर आपको इनमें से किसी भी कॉन्टैक्ट को रिमूव करना हुआ तो आपको इसे स्वाइप करना है और माइनस के साइन पे टैप करना है रिमूव करने के लिए। अगर आपको ऐड करना है तो प्लस के साइन पे ऐड कीजिए। सेव करने के लिए डन पे टैप कीजिए। आपके इस Contacts में आपको ऐसा कोई भी नंबर ऐड नहीं करना जिसमें स्टार या हैश हो। अगर आप ऐसा कोई नंबर ऐड करोगे तो आपके Contacts आपकी वॉच में सिंक नहीं होंगे। तो सारे कॉन्टैक्ट सिंक हो चुके हैं। इसके आगे है अदर्स, मतलब की सेटिंग्स। इसमें सबसे पहले है Find Device. इस ऑप्शन के जरिए आप अपनी वॉच को ढूंढ सकते हो। मान लो आपने अपनी वॉच को कहीं पर रख दिया है, आपको नहीं मिल रही है, तो ऐसे में अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपकी वॉच में होंगी तीन चीजें। डिस्प्ले ऑन हो जाएगा, आपकी वॉच में होगा वाइब्रेशन और आपकी वॉच में बजेगा टोन। हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। आप अपनी वॉच में टाइम को सेट नहीं कर सकते। जो टाइम आपके फोन में शो कर रहा है सेम वही टाइम आपकी वॉच में भी शो करेगा। हालांकि आप जो Time Format है उसे चेंज कर सकते हो। यहाँ पे है Time Format का ऑप्शन, तो आपको मिलेंगे दो ऑप्शन, ट्वेल्व आवर या फिर ट्वेंटी फोर आवर। आपको जिस फॉर्मेट में टाइम को शो करना है अपनी वॉच में आपको उस फॉर्मेट पे करना है सिलेक्शन और करना है डन। यूनिट सिस्टम और लैंग्वेज आपको चेंज नहीं करना है, इन्हें रखना है एज it is. ये है DND, तो अगर आपको DND का यूज करना है अपनी वॉच में तो आपको यहाँ पे टाइम को सेट करना है। जो टाइम आप यहाँ पे सेट करोगे उस टाइम के दौरान आपकी वॉच में DND काम करेगा। DND काम करेगा मतलब कि आपकी वॉच में कोई भी कॉल्स या मैसेज नहीं आएंगे। इसके अलावा आपकी वॉच में कोई भी साउंड या वाइब्रेशन प्ले नहीं होगा।
यह है कंटिन्यूअस हार्ट रेट डिटेक्शन, मतलब कि ऑटोमेटिक हार्ट रेट मॉनिटर। तो अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर हो तो आपको इस पे टैप करके टाइमर को सेट करना है। जैसे मान लेते हैं मैंने टाइमर सेट किया है 20 मिनट, मतलब कि अब मेरी वॉच में हर 20 मिनट के बाद हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर होता रहेगा। आप जितना टाइमर यहाँ पे कम रखोगे उतनी ज्यादा Battery यूज होगी आपकी वॉच में। अगर आपको Battery बैकअप बढ़िया चाहिए तो आपको इसे क्लोज करना है, मतलब कि इसे यूज नहीं करना है। मैं करूंगा इसे डन, मतलब कि अब मेरी वॉच में हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर नहीं होगा। लेकिन मैं जब चाहे तब अपनी वॉच में बड़ी आसानी से मैनुअली हार्ट रेट को मेजर कर सकता हूँ जब चाहे तब। यह है कंट्रोल फोन म्यूजिक। तो अगर आप चाहते हो आपके फोन में जो भी म्यूजिक है उसे कंट्रोल करना आपकी वॉच के जरिए, तो आपको इसे ऑन करना है। यह है Battery Saver Mode. तो अगर आपको अपनी वॉच में Battery को सेव करना है, अगर आपकी वॉच में Battery लेवल कम है तो ऐसे में अगर आप इसे यूज करोगे तो आपकी वॉच में होंगी चार चीजें। कॉलिंग का फीचर ऑफ हो जाएगा, ब्राइटनेस सबसे कम लेवल पे सेट हो जाएगी, वाइब्रेशन ऑफ हो जाएगा और आपकी वॉच में रेस्ट वेक का फीचर काम नहीं करेगा। यह है ऑटो लॉक, मतलब कि Screen Timeout. तो यहाँ पे सेट किया गया है फाइव सेकंड्स। तो अगर मैं अपनी वॉच में डिस्प्ले को ऑन करूंगा तो पांच सेकंड के लिए ऑन रहेगा, उसके बाद ऑफ हो जाएगा। तो आप इसे अपने हिसाब से बढ़ा सकते हो टाइमर को, मैक्सिमम है थर्टी सेकंड्स। लेकिन अगर आपको Battery बैकअप बढ़िया चाहिए तो आप सेट कर सकते हो दस या पंद्रह सेकंड। मतलब कि अगर मैंने पंद्रह सेकंड को सेट किया है तो मेरी वॉच में अगर मैं डिस्प्ले को ऑन करूंगा तो पंद्रह सेकंड के लिए ऑन रहेगा, उसके बाद ऑफ हो जाएगा। यह है Reset करने का ऑप्शन। तो इस ऑप्शन के जरिए आप अपने वॉच में और ऐप में जो भी डेटा है उसे कर सकते हो डिलीट। Quick View मतलब कि रेस्ट वेक का फीचर। तो अगर आपने इसे ऑन रखा हुआ है तो जब भी आप अपनी वॉच को पहनोगे और जब भी आप अपनी वॉच को ऊपर करोगे या कलाई को रेस करोगे ऊपर की ओर तो आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑन हो जाएगा। यह है Drink Water Reminder. तो अगर आपको अपनी वॉच में पानी पीने का रिमाइंडर सेट करना है तो आपको इसे ऑन करना है। स्टार्ट टाइम मतलब कि सबसे पहला रिमाइंडर आपको कब चाहिए। मैं चाहता हूँ सुबह में नौ बजे सबसे पहला रिमाइंडर आए। इसके अलावा आपको कितनी बार पानी पीना है, मैं चाहता हूँ छह बार। और आपको हर कितने टाइम के बाद पानी पीने का रिमाइंडर चाहिए तो मैं चाहता हूँ हर दो घंटे, तो यहाँ पे है वन ट्वेंटी मिनट। इस तरीके से अब मुझे दिन में छह बार आएगा पानी पीने का रिमाइंडर, ऐसा होगा हर दो घंटे के बाद। अगर आपको अपनी वॉच में अपने लोकेशन का वेदर देखना हुआ तो आपको अपनी सिटी को यहाँ पे ऐड करना है। सिटी पे टैप करके आपको अपने सिटी का नाम यहाँ पे सर्च करना है। जैसे कि अगर है मुंबई तो मुंबई टाइप कीजिए, मुंबई पे टैप कीजिए, मुंबई का वेदर शो करेगा आपकी वॉच में। और ये है एंड में फीमेल लोगों के लिए Physiological Cycle Reminder, मतलब कि पीरियड ट्रैकर। तो अगर आप एक फीमेल हो और अगर आपको अपने पीरियड को ट्रैक करना हो तो आपको इसे ऑन करना है और यहाँ पे आपको अपना डेटा फिलअप करना है। इसके बाद आपकी वॉच में पीरियड ट्रैकर ऑन हो जाएगा। और यहाँ पे एंड में है अपग्रेड करने का ऑप्शन। आप यहाँ से अपने वॉच के फर्मवेयर को अपडेट कर सकते हो। आपको टैप करके यहाँ पे चेक करना है, अगर अवेलेबल होगा तो आप यहाँ से उसे डाउनलोड भी कर पाओगे, लेकिन अब फिलहाल है अप टू डेट।
अब बात करते हैं Profile Settings की, तो आपको प्रोफाइल के टैब पे टैप करना है। प्रोफाइल पे टैप करके आप यहाँ से अपना जेंडर, बर्थडे, हाइट, वेट और स्टेप लेंथ मतलब कि कदमों की लंबाई चेंज कर सकते हो जब चाहे तब, इस तरीके से। यह है गोल मतलब कि डेली स्टेप गोल, रोजाना आपको कितने स्टेप चलने हैं तो आप यहाँ से अपना जो डेली स्टेप गोल है चेंज कर सकते हो जब चाहे तब। इसके आगे है Background ऑपरेशन प्रोटेक्शन गाइड। तो अगर आप चाहते हो आपकी वॉच आपके फोन के साथ बार बार डिस्कनेक्ट ना हो और ये जो ऐप है बैकग्राउंड में ठीक से वर्क करे तो आपको करनी है दो चीजें। आपको इस ऐप को ओपन करना है रिसेंट ऐप में, ऐप आइकन पे टैप करना है और यहाँ पे होगा लॉक this app का ऑप्शन। आपके फोन में हो सकता है लॉक का आइकन या लिखा होगा कीप ओपन, आपको इस पर टैप करना है। इस तरीके से लॉक का आइकन शो करेगा। इसके बाद आपको जाना है ऐप इन्फो में, Battery में, और यहाँ पे आपको सेट करना है पहले पे अनरेस्ट्रिक्टेड पे। और ये है Google Fit. तो अगर आप चाहते हो आपका दा फिट ऐप में जो भी डेटा है जैसे कि heart rate, S P two, steps, distance, calorie, energy, ये सिंक हो जाए Google Fit के साथ, तो आपको इस पर टैप करके करना है कनेक्ट, मतलब कि दोनों ऐप में आप अपने डेटा को चेक कर पाओगे। अब बात करते हैं होम पेज की, जहां पे आपको शो करेगा आपका आज का एक्टिविटी और वाइटल डेटा। आप इस पेज पे स्वाइप डाउन करके इसे रिफ्रेश कर सकते हो इस तरीके से। तो ये है आज का डेटा, आज आपने कितना डिस्टेंस कवर किया है, कैलोरी, एनर्जी और आज का वर्कआउट टाइम। ये है स्लीप डेटा। तो अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में आपका स्लीप डेटा मेजर हो तो आपको अपनी वॉच को सोने के दौरान पहन रखना है। ये जो स्लीप डेटा है नाइट टाइम में ही मेजर होता है और जो भी डेटा मेजर होगा आपको यहाँ पे शो करेगा डिटेल में। आप टैप करके इसे चेक कर पाओगे इस तरीके से कि आप कितना टाइम सोए, आपके अलग अलग स्लीप स्टेजेस और उसका टाइम यहाँ पे शो करेगा और आपका स्लीप स्कोर। और आप अपनी वॉच में जो भी वाइटल मेजर करोगे जैसे कि हार्ट रेट और एसपी टू, तो उसका डेटा आपको यहाँ पे शो करेगा। आप टैप करके उसे चेक कर पाओगे इस तरीके से डिटेल में। और आप अपनी वॉच में जो भी वर्कआउट करोगे उसका डेटा अगर आपको चेक करना हुआ तो यहाँ पे है लुक मोर ट्रेनिंग डेटा का ऑप्शन, आपको इस पर टैप करना है। आपके सारे वर्कआउट यहाँ पे शो करेंगे डिटेल में। तो हमने इस ऐप के जरिए अपनी वॉच का सेटअप कंप्लीट कर लिया है। अब हम देखेंगे आपको अपनी वॉच को कैसे यूज करना है। इस वॉच में आपको मिलती है दो बटन्स, दोनों का है एक कॉमन फंक्शन। तो मान लेते हैं आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑफ है, अगर आपको इसे ऑन करना हुआ तो आप ऊपर वाले या फिर नीचे वाले बटन पे प्रेस करके डिस्प्ले को ऑन कर सकते हो इस तरीके से। ऊपर वाले बटन के हैं तीन यूनिक फंक्शंस। तो डिस्प्ले को ऑन ऑफ करने के लिए आप ऊपर वाले बटन पे प्रेस कर सकते हो इस तरीके से। अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो, वहां से अगर आपको स्टेप बाय स्टेप बैक जाना हुआ तो आपको इस पे प्रेस करना है स्टेप बाय स्टेप बैक जाने के लिए। और अगर आप इस पे लॉन्ग प्रेस करोगे तो आप कर पाओगे अपनी वॉच को स्विच ऑफ। आपको टिक पे टैप करना है स्विच ऑफ करने के लिए। स्टेप बाय स्टेप बैक जाने का और एक तरीका है, आपको करना है स्वाइप राइट इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप बैक जाने के लिए। नीचे वाले बटन के हैं दो यूनिक फंक्शंस। तो अगर आप किसी भी मेनू में हो या किसी भी पेज पे हो, अगर आप इस पे प्रेस करोगे तो आप एक्सेस कर पाओगे वर्कआउट मोड को इस तरीके से। ये है वर्कआउट मोड।
और अगर आप इस पर लॉन्ग प्रेस करोगे तो आप ओपन कर पाओगे Watchface Settings को और आप यहाँ से भी स्वाइप करके वॉच फेस को चेंज कर पाओगे। होम पेज पे अगर आप स्वाइप डाउन करोगे तो आपको मिलेगा कंट्रोल सेंटर, ऊपर में बैटरी लेवल और डेट यहाँ पे शो किया जाएगा। सबसे पहले टोगल है DND का, तो आप यहाँ से वन टैप में DND को ऑन ऑफ कर सकते हो। DND को अगर आप ऑन करोगे तो आपकी वॉच में कोई भी कॉल या मैसेज नहीं आएंगे। इसके अलावा आपकी वॉच में कोई भी साउंड या वाइब्रेशन प्ले नहीं होगा। आगे है ब्राइटनेस को एडजस्ट करने का टोगल, तो आप यहाँ से इस तरीके से स्लाइड करके ब्राइटनेस को एडजस्ट कर सकते हो इस तरीके से। यह है Battery Saver Mode जो हम देख चुके हैं ऐप में। अगर आप इसे ऑन करोगे तो आपकी वॉच में होंगी चार चीजें। यह है E-Card, जो भी आपने क्यूआर कोड ऐड किए, तीन क्यूआर कोड यहाँ पे शो करेंगे, जैसे कि माई कॉन्टैक्ट। अगर आपको चेंज करना हुआ तो आपको एरो पे टैप करना है इनके बीच में स्विच करने के लिए इस तरीके से। यह है कॉलिंग के फीचर को ऑन ऑफ करने का टोगल। अब ये ऑन है मतलब कि आपकी वॉच में कॉल आप रिसीव कर पाओगे। अगर आपको कॉल को रिसीव नहीं करना है, अगर आपको कॉल के फीचर को ऑफ करना है तो आप इसे वन टैप में ऑफ कर सकते हो इस तरीके से। और एंड में है सेटिंग्स, इसमें सबसे पहले है डिस्प्ले और इसमें है ब्राइटनेस, तो आप यहाँ से भी एडजस्ट कर सकते हो। आगे है स्लीप, मतलब कि डिस्प्ले कितने सेकंड के लिए ऑन रहना चाहिए, यहाँ पे मिनिमम फाइव सेकंड से लेकर मैक्सिमम थर्टी सेकंड। आगे है वॉच फेस, तो आप यहाँ से भी वॉच फेस को चेंज कर सकते हो इस तरीके से। इसके बाद है मेनू व्यू, तो आपको यहाँ पे मिलेंगे आठ अलग अलग मेनू स्टाइल। जिस स्टाइल में आपको रखना है मेनू को आप उस तरीके से रख सकते हो। ये है लिस्ट व्यू, तो इस तरीके से शो किया जाएगा लिस्ट व्यू। फिर है ग्रिड व्यू, तो ये है grid view, parallel view, surface, crescent, full moon, helm और एंड में है हनीकॉम्ब और एंड में है रिस्ट रेज, मतलब कि रेस्ट वेक का फीचर, तो आप यहाँ से भी इसे ऑन ऑफ कर सकते हो वन टैप में। फिर है वाइब्रेट एंड रिंग, तो अगर आपकी वॉच में कोई भी कॉल आता है तो उसका अलर्ट आपको कैसा चाहिए, तो आपको जाना है मोड में और यहाँ पे है तीन अलग अलग मोड। अगर आप चाहते हो कॉल आने पे आपकी वॉच में हो केवल वाइब्रेशन, तो आपको वाइब्रेट पे सेट करना है। अगर आप चाहते हो कॉल आने पे आपकी वॉच में वाइब्रेशन भी हो और रिंग भी बजे, तो आपको सेट करना है वाइब्रेट एंड रिंग पे। अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में कॉल आने पे कुछ भी ना हो, रिंगटोन भी ना बजे और वाइब्रेशन भी ना हो, तो आपको सेट करना है म्यूट पे। फिर है ये इंटेंसिटी, मतलब कि वाइब्रेशन आपको कौन से लेवल पे चाहिए। अगर आपको चाहिए हल्का सा वाइब्रेशन तो रखिए सॉफ्ट पे, अगर आपको चाहिए भारी वाइब्रेशन तो सेट कीजिए स्ट्रॉन्ग पे। फिर है ऑडियो ब्लूटूथ, मतलब कि मीडिया आउटपुट को चेंज करने का ऑप्शन, तो ये ऑन है, मतलब कि अगर आपके फोन में कोई भी मीडिया आप प्ले करोगे, कोई भी वीडियो या म्यूजिक, तो उसका साउंड प्ले होगा आपकी वॉच में। अगर आप चाहते हो जो भी आप मीडिया प्ले करो उसका साउंड आपके फोन में ही प्ले हो, तो आपको इसे ऑफ रखना है।
यहाँ पे दिए गए हैं DND mode, low power mode, आप यहाँ से भी इन्हें वन टैप में ऑन ऑफ कर पाओगे। और ये है फोन का फीचर, तो आप यहाँ से भी कॉल के फीचर को वन टैप में ऑन ऑफ कर सकते हो। फिर ये है फोन Reset, तो अगर आप करोगे फोन Reset तो आपकी वॉच में होंगी तीन चीजें। कॉल का फीचर ऑफ हो जाएगा, आपने जो भी कॉन्टैक्ट सेव किए थे सारे हो जाएंगे डिलीट, और आपकी जो कॉल हिस्ट्री है वो भी हो जाएगी डिलीट। सिस्टम में अगर आप जाओगे तो आपको यहाँ पे मिलेंगे तीन ऑप्शंस, इस वॉच को रिस्टार्ट करने का, स्विच ऑफ करने का और इसे Reset करने का। और अगर आपको जानना हुआ कि आपकी वॉच में स्पीकर ठीक से वर्क कर रहे कि नहीं और स्पीकर का मैक्सिमम आउटपुट कितना है, तो आपको जाना है अबाउट में, वर्जन पे टैप कीजिए और यहाँ पे लगातार पांच बार आपको टैप करना है, वन टू थ्री फोर फाइव। फिर आपको स्पीकर टेस्ट मोड पे टैप कीजिए और ये है माइक टेस्ट। आपको अपनी वॉच में कुछ भी बोलना है, अगर आपको अपनी वॉच में सुनाई देता है, मतलब कि जो माइक है ठीक से वर्क कर रहे हैं, इस तरीके से आप अपनी वॉच में स्पीकर और माइक को चेक कर पाओगे। और जो ऐप डाउनलोड है इसका मतलब होता है कि आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करके दापिट ऐप को डाउनलोड कर पाओगे, जो हमने पहले ही डाउनलोड कर लिया है। होम पेज पर अगर आप स्वाइप लेफ्ट करोगे तो आपको मिलेंगे अलग अलग शॉर्टकट। सबसे पहले है आज की एक्टिविटी, मतलब कि आज के स्टेप्स, डिस्टेंस, कैलोरी और आपका वर्कआउट टाइम। इसके बाद है प्लस का साइन, मतलब कि जो भी शॉर्टकट आप ऐड करना चाहते हो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। आपको प्लस के साइन पे टैप करना है। यहाँ पे है अलग अलग शॉर्टकट, तो आपको ऐड करने के लिए उस पर टैप करना है। इस तरीके से आप सभी को ऐड कर सकते हो वन बाय वन। तो मैंने सभी शॉर्टकट्स को ऐड कर दिया है, आप देख सकते हो यहाँ पे। अगर आपको इनमें से किसी को भी रिमूव करना हुआ तो आपको उस पर लॉन्ग टैप करना है उसे रिमूव करने के लिए। माइनस के साइन पे टैप कीजिए, रिमूव हो जाएगा। अगर आपको उसे रखना है तो बीच में टैप कीजिए। तो एक्टिविटी के बाद है आपका स्लीप डेटा, आप कितना टाइम सोए और आपके डीप स्लीप और लाइट स्लीप का टाइम। इसके अलावा आगे है हार्ट रेट को मेजर करने का ऑप्शन, टैप करके आप उसे कर सकते हो मेजर। इसके आगे है S P two measurement, tap कीजिए मेजर करने के लिए। इसके आगे है वेदर इंफॉर्मेशन, तो अभी फिलहाल कितना वेदर है, सनराइज सनसेट टाइम, इसके अलावा आने वाले अगले छह दिन का मैक्सिमम मिनिमम वेदर आपको यहाँ पे शो करेगा। इसके आगे है फोन कॉल, तो जो भी आपने आठ Contacts को ऐड किया आपके ऐप में यहाँ पे शो करेंगे Contacts में, आप इन्हें देख पाओगे। अगर आपको इन्हें कॉल करना हुआ तो आपको उस पर टैप करना है कॉल करने के लिए। इसके बाद है रिसेंट कॉल, तो जो भी आपके पिछले चार कॉल्स होंगे यहाँ पे शो करेंगे डेट के साथ। इसके अलावा अगर आपको यहाँ से किसी को भी कॉल करना हुआ तो आपको उस पर टैप करना है कॉल करने के लिए। आप इस कॉल हिस्ट्री को क्लियर भी कर सकते हो, आपको मिलेगा यहाँ पे नीचे क्लियर ऑल का बटन। और ये डायल पैड, तो आप इस पे टैप करके किसी भी नंबर को डायल करके कॉल कर सकते हो बड़ी आसानी से, इस तरीके से।
इसके आगे है वर्कआउट मोड, आपको यहाँ पे शो करेंगे 20 वर्कआउट मोड, लेकिन आप यहाँ पे ऐड करना चाहो तो ऐड कर सकते हो, लेकिन ऐड करोगे तो यहाँ पे शो करेंगे केवल 20। तो अगर आपको ऐड करना हो तो प्लस के साइन पे टैप कीजिए, कैटेगरी को ओपन कीजिए, जिसे ऐड करना है आपको उस पर टैप करना है प्लस के साइन पे। इस तरीके से मान लेते हैं मैंने 5 ऐड किए हैं, तो अगर आप बैक जाओगे तो आपको ऊपर में शो करेंगे 5 नए वर्कआउट मोड, आप यहाँ पे देख सकते हो। मैंने 5 नए ऐड किए, मतलब कि 5 पुराने नीचे से रिमूव हो जाएंगे। जितने आप नए ऐड करोगे उतने नीचे से पुराने रिमूव हो जाएंगे। यहाँ पे शो करेंगे मैक्सिमम 20। अगर आपको इनमें से किसी को भी स्टार्ट करना हुआ तो आपको उस पर टैप करना है स्टार्ट करने के लिए। तो यहाँ पे शो किया जाएगा आपका वर्कआउट टाइमर, आपके टोटल स्टेप्स, आपकी कैलोरी एनर्जी और आपका रियल टाइम हार्ट रेट। अगर आपको इसे पोज करना हुआ तो आपको करना है इस तरीके से स्वाइप पोज करने के लिए। ये रहा पोज और ये है रिज्यूम। अगर आपको एंड करना हुआ तो एंड पे टैप कीजिए। अगर आप चाहते हो आपका वर्कआउट डेटा सेव हो तो आपको मिनिमम 1 मिनट के लिए वर्कआउट करना है। इसके आगे है शटर, तो आपको टैप करना है। आपके फोन में ओपन होगा कैमरा। अगर कैमरा ओपन नहीं हुआ तो आपको अपने फोन में जो दाफिट ऐप है उसे ओपन करना है, तभी कैमरा ओपन होगा। फिर से आपको इसे ट्राई करना है। इसके बाद आपके फोन में ओपन होगा कैमरा। फिर आप टैप करके या शेक करके अपने फोन में फोटो कैप्चर कर सकते हो अपने वॉच के जरिए। इसके आगे है म्यूजिक प्लेयर, तो प्ले पे टैप कीजिए। अगर म्यूजिक प्ले नहीं हुआ तो आपको अपने फोन में म्यूजिक प्लेयर को ओपन करना है, म्यूजिक को प्ले करना है। यह है प्रीवियस, नेक्स्ट। वॉल्यूम आप यहां से एडजस्ट कर सकते हो। जो म्यूजिक है प्ले हो रहा है वॉच में, अगर आप चाहते हो म्यूजिक प्ले हो मेरे फोन में तो आपको जो मीडिया ऑडियो है उसे ऑफ करना है, जाना है सेटिंग्स में, और ये है ऑडियो ब्लूटूथ, आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद अगर मैं प्ले करूंगा म्यूजिक को तो प्ले होगा मेरे फोन में। म्यूजिक जो प्ले हो रहा है वो फोन में प्ले हो रहा है। इस तरीके से आप मीडिया आउटपुट को चेंज कर सकते हो उस ऑप्शन के जरिए। इसके बाद है ब्रीदिंग वर्कआउट, तो अगर आप स्ट्रेस में हो तो स्ट्रेस पे टैप कीजिए, टाइमर सेट कीजिए, और अगर आपको सोना है तो ऐसे में आप इस पे टैप कीजिए, टाइमर स्टार्ट कीजिए। इसके बाद यहाँ पे स्टार्ट होगा ब्रीदिंग वर्कआउट। आगे है अलार्म, तो आप यहाँ पे ऐड कर पाओगे मैक्सिमम 8 अलार्म्स। आपको प्लस के साइन पे टैप करना है, टाइम सेट कीजिए, hour minute AM PM set कीजिए, टिक पे टैप कीजिए। किन किन दिन को आपको इस अलार्म को प्ले करना है उन दिन को चूज कीजिए। इसके बाद टिक पे टैप कीजिए। इस तरीके से आपको अलार्म को ऐड करना है। आप अलार्म को इस तरीके से ऑन ऑफ कर सकते हो और उस पर टैप करके अलार्म को चेंज भी कर सकते हो या आप उसे क्लियर भी कर सकते हो। जब भी अलार्म का टाइम आएगा तब आपको मिलेगा अलार्म का रिमाइंडर आपकी वॉच में वाइब्रेशन के साथ। इसके आगे है टाइमर, तो आप यहाँ से टाइमर को भी स्टार्ट कर सकते हो। कस्टम पे टैप करके आप अपने हिसाब से आवर मिनट सेकंड को सेट करके टाइमर स्टार्ट कर सकते हो इस तरीके से। आगे है स्टॉप वॉच, इस तरीके से आप उसे स्टार्ट स्टॉप कर सकते हो। और इसके आगे है गेम्स, तो यहाँ पे बैटलशिप 2048, फ्लूपी बर्ड और हैमस्टर।
और ये है कैल्सी, तो आप यहाँ पे कैल्सी का भी यूज कर सकते हो और परसेंट को फाइंड करने का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। होम पेज पे अगर आप करोगे स्वाइप राइट तो आपको मिलेगा क्विक मेनू, जहाँ पे आपको शो करेंगे छह ऐप्स। सबसे ऊपर में है वॉइस असिस्टेंट, तो आपके फोन में अगर गूगल असिस्टेंट या सीरी है तो उसका यूज आप कर पाओगे। आपको इस पे टैप करना है। Call railway inquiry,
Inquiry, mobile.
इसके बाद है कैल्सी, heart rate measurement, weather, music player और वर्कआउट मोड। और सभी ऐप्स को एक्सेस करने के लिए आपको डॉट्स पे टैप करना है। ये रहे आपके सभी ऐप्स। इनमें से हमने सभी ऐप्स को देख लिया है। जो बाकी है देखना वो है एक्सरसाइज रिकॉर्ड। तो मतलब कि जो भी आप वर्कआउट करोगे उसका रिकॉर्ड अगर आपको देखना हुआ तो यहाँ पे आपको मिलेगा एक्सरसाइज रिकॉर्ड में। इसके बाद है साइकिल ट्रैकिंग। तो अगर आप एक फीमेल हो और अगर आपने साइकिल ट्रैकिंग को ऑन किया है आपके ऐप में तो उसका डेटा आपको यहाँ पे शो करेगा। यह है फाइंड फोन। इस ऑप्शन के जरिए आप अपने फोन को ढूंढ सकते हो अपनी वॉच के जरिए। मान लेते हैं आपका फोन मिसप्लेस हो गया है, आपको मिल नहीं रहा है, तो ऐसे में अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपके फोन में रिंग बजेगी। अगर आपका फोन साइलेंट मोड पे होता है फिर भी आपके फोन में रिंग बजेगी। तो आपको करना है फाइंड my phone पे टैप और फिर आपको फिर से प्ले पे टैप करना है इस तरीके से। स्टॉप करने के लिए बैक जाइए। हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। दोस्तों तो ये था fireboltt shark smartwatch का फुल सेटअप गाइड। अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।